हलो गाइज असलाम लेकम वेलकम बेक तो माई यूट्यूब चैनल विद अनधर गेमिंग वीडियो मैं आ गई हूँ आप रोक ले एक बड़े मज़े की वीडियो लेकर जिसमें आज हमने करनी है कुकिंग तो चलते हैं अपने फॉर्स्ट लेवल की तरफ तो सबसे पहले यहां पर हम कुछ चीजे कर लेते हैं जिसमें सबसे पहले है यह सॉल्ट आइगा अचा सॉरी वाटर उसके बाद है फ्लोर ताके हम अपना बेस बना सकें पिजा का दैन इसके बाद है बेकिंग पॉडर जिससे हमारा पिज़ा थोड़ा सा फूलेगा और पर तो यहां उड्रा उड्रा उडु यहां वी उप्णा के लीं, डवसके वी पीन पाद है यह एक और उलीवाइट है ता क figurने लेख चीजाती है हम बड़ेते हम लेखने मजे के के लोगी यहां गया सासम यहां पई सा इसके बाद हमारे पास हमारे हम अाश्या नक्ट यह सच बिल्कुल हमारा पिज़ा अच्छा नहीं लगेगा then I guess ये sausages हैं उसके बाद हैं हमारे ओलिफ तो अब चलते हैं next part की तरफ अच्छा एक चीज रिमेन है और वो है ये I don't know what is this ओके तो अब हम चलते हैं हमने चीज़ें कलेक्ट कर ली है उसके बाद हम चलते हैं mixing की तरफ तो सबसे पहले हम डालेंगे पानी अच्छा जी पानी डालने के बाद हमने डालना है इसमें फ्लोर आंटा मैदा बलके मैदे का बनता है पिज़ा तो तो हमने यहाँ डाल दिया है इसमें ओयल देन इसके बाद आ गई है बारी बेकिंग पॉडर की बड़े मज़े का पीज़ा बनने वाले है मेरे मुँ में तो अभी से पानी आ रहा यार वैसे भी मुझे बहुत भूग लग रही है और मेरे घर में आ रहे हैं गैस्ट तो उनके लिए मुझे बनाना है पिज़ा मैंने डाल दिया शुगर उसके बाद अब मैं इसको करूँगी मिक्स एंड मिक्स एंड मिक्स तो यह मैंने कर दिया है मिक्स इसके बाद चलते हैं अपने नेक्स पार्ट की तरफ तो अब आ गए हैं अपनी नेक्स पार्ट की तरफ इस कटिंग तो अब हमने यहां पर सबसे पहले यह बैल पीपर लेना है इसको करना है हमने कट है जल्दी में कट कर दूं बहुत देहान से क्वेक्वर क सबसे मुषकिल काम होता है सबस्यां काटना हूं और सबस्य में अनियन काटना हो माई गाड बिना रीजन के डुला देती है नियन तो यार फैर देन कैपसिकम के बगार तो वैसे भी पिज़ा का टेस्ट इनकम्प्लीट है जल्दी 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 हम काट लें अब इसके बाद हम इसको भी पाउल में ताल देंगे अब आ गए हमारे ऑलिफ भी जादक टाइम हमारी कटटिंग में ही लग जाता है बध़ी और सबसे मुश्किल काम इंही होता है ये सासेज इसको हम यहां से काट लिडे जल्दी जल्दी हम करी थी को भी हमने कर दिया है क्यामारे गैस्ट आने वाले हैं और अब ही तक कह मारी सिर्फ कर तरेंग लत न तो हमने इसको भी कार्ड दिया है अब चलते हैं हम डो की तरफ तो यहां हमारे डो है अब हमने इसको हाथों से थोड़ा सा बेल दिया है इसके बाद इसको थोड़ा सा हाथों से करने के बाद अब हम इसको बेलन से थोड़ा सा बेल देंगे अच्छे से बेलेंगे बिलकुल अच्छा जी अब हम इस पर थोड़ी सी टॉपिंग्स लगा देंगे तो ये है I guess हमारा मस्टर्ड सॉस मस्टर्ड सॉस को हमने इसके उपर लगाना है सही से बिलकुल then अब हमने ये टुमेटो सॉस है ये I guess टुमेटो सॉस होगा या शेजवान सॉस होगा नहीं वो तो जादतर मुमोस में यूज होता है चलें तो फिर यहां पर हमने ये भी लगा दिया है तो बेस हमारी डैडी है हम आ गए हैं इसकी डेकुरेशन की तरफ तो भई सबसे अट्रेक्टिव हमारे पिज़ा को क्या बनाता है उसकी उपर की टॉपिंग्स तो हमने यहां अनियन की टॉपिंग्स कर दी है अच्छा थोड़ी कम नहीं है वैसे सही है इसके बाद हमारी मश्रूम्स की टॉपिंग्स हो गई है और मुझे से लग रहे है कि थोड़ा सा मश्रूम्स सादा हो गए है चलो ठीके उसके बाद हमाई टोमैटोस की टॉपिंग हो गई है अब हम नीचे चलते हैं यहां और हमने ले लिया है और थोड़ से सॉसिजेज अच्छे हैं या चलो सॉसिजेज भी ठीक हैं थोड़ा महंगा कर दे हो गया है हमारा पिज़ा लिग बैट इस ओके अगर आफ कर देते हैं आफ हो गया है अब चलते हैं अपने नेक्स पार्क की तरफ नाव इच्टाइम टू इटिंग ओके इस टू युमी इसी के साथ मेरी ये वीडियो होती है एंड गेमिंग वीडियो होती है एंड अगर आप लोगों को मेरी ये गेमिंग वीडियो पसंद और अपने फ्रेंड्स में लाजमी शेयर करिएगा और बैल आइकन प्रेस करना बिलकुल मत भूलेगा इसी के साथ मैं मिलूंगे आप से अपनी नेक्स वीडियो में जब तक के लिए अलाहाफिस